ये medicine को उनके सफिक्स नेम से जानने वाली वीडियोस का थर्ड पार्ट है। इससे पहले हम इसके दो पार्ट अपलोड कर चुके हैं। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो उनका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहां से आप उन्हें देख सकते हैं। और हम कोशिश करेंगे कि अगली एक से दो वीडियोस में सारी medicine कवर कर लें। जैसा कि हमने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि हर medicine के नाम में कुछ ऐसे वर्ड छिपे होते हैं जिससे आप ये जान सकते हैं कि ये दवा किस काम आती है। तो आज की वीडियो में भी हम उसी के बारे में बात करने वाले हैं और ये वीडियो केवल आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए है, आपको इनमें से कोई भी medicine डॉक्टर को दिखाए बिना नहीं लेनी है। तो स्टार्ट करते हैं। पहला सफिक्स है टिरोल। तो ये यूज़ होता है ब्रोंको डायलेटर, यानी कि ऐसे medicine जो कि हमारे ब्रोंकस को डायलेट कर देती है, यानी कि उसे फैला देती है। और ये स्पेशली अस्थमा के केस में यूज़ की जाती है। तो इसके एग्जाम्पल्स हैं एल्बुटिरोल, जिसे कि हम सल्ब्यूटामोल भी कहते हैं, बैम्बोटिरोल, साल्मेटिरोल एंड फोर्मेटिरोल। तो इन सभी के लास्ट में टिरोल आता है और ये सभी अस्थमा के लिए यूज़ की जाने वाली medicine है। और यहाँ पे हमने एक पिक्चर लगाई है जो कि है सल्ब्यूटामोल की। ये एक इनहेलर आता है जो कि अस्थमा वाले पेशेंट यूज़ करते हैं। इसके बाद है जोलिन। तो जोलिन क्या होता है? ये होते हैं नेज़ल डिकंजेस्टेंट, यानी कि जब भी हमारी नाक ब्लॉक हो जाती है और हम नाक से सही से सांस भी नहीं ले पाते हैं तो हम इन medicine का यूज़ करते हैं। इन सभी के लास्ट में जोलिन वर्ड आता है, जैसे कि इसका एग्जाम्पल है ऑक्सीमेटाजोलिन एंड जाइलोमेटाजोलिन। यहाँ पे हमने पिक्चर लगाई है जो कि ऑक्सीमेटाजोलिन की है और आपको मेडिकल पर ये ओट्रोविन नाम से मिल जाती है। ये एक बहुत ही कॉमन medicine है और इसका यूज़ हम नेज़ल डिकंजेस्टेंट के रूप में यूज़ करते हैं, यानी कि जब भी हमारी नाक ब्लॉक हो जाती है तो हम इन्हीं medicine का यूज़ करते हैं। देन इसके बाद है व्यूडिन। तो व्यूडिन का यूज़ हम एचआईवी या फिर एड्स के लिए करते हैं। तो एड्स क्या होता है? एड्स एक वायरल डिसीज़ होती है जिसके लिए हम व्यूडिन medicine का यूज़ करते हैं। इसके एग्जाम्पल हैं लामीव्यूडिन, स्टेवोव्यूडिन एंड जीडोव्यूडिन। इन सभी के लास्ट में व्यूडिन वर्ड आता है और यहाँ पे हमने एक पिक्चर लगाई है जो कि है लावीव्यूडिन टैबलेट की। तो इन सभी का यूज़ एचआईवी या फिर एड्स के लिए किया जाता है। देन यहाँ पर है क्विन। तो ये सभी medicine एंटी पैरासिटिक होती हैं, यानी कि इनका यूज़ पैरासाइट के अगेंस्ट किया जाता है, जैसे कि मलेरिया। और इसके एग्जाम्पल्स हैं क्लोरोक्विन, हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन एंड मेफ्लोक्विन। तो इन सभी के लास्ट में क्विन वर्ड आया है, तो quin word anti parasitic medicine के लिए यूज़ करते हैं। यहाँ पे हमने एक पिक्चर लगाई है जो कि क्लोरोक्विन फोस्फेट टैबलेट की है। इसके बाद है यहाँ पर रिफा। तो रिफा medicine एंटी ट्यूबरकुलाइंस के रूप में यूज़ की जाती है, यानी कि ये टीबी के लिए यूज़ की जाती है। तो टीबी क्या होता है? टीबी एक बैक्टीरियल डिसीज़ होती है जो कि माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलाई के द्वारा होती है। इसके एग्जाम्पल हैं रिफामेट, रिफाम्पिन, रिफापेंटाइन एंड रिफाफ्टर। तो इन सभी के स्टार्टिंग में आया है रिफा वर्ड, तो आप इससे जान पाएंगे कि ये सभी medicine टीबी के लिए इस्तेमाल होती है। यहाँ पे हमने इसकी पिक्चर भी लगाई हुई है।
हमारा अगला सफिक्स है एस। तो एस क्या होती हैं? ये सभी थ्रोम्बोलाइटिक्स होती हैं या फिर क्लोट बस्टर होती है, यानी कि जब भी खून का थक्का जम जाता है तो उसे रिमूव करने के लिए इन medicine का यूज़ करते हैं। इसका एग्जाम्पल है एमिनेज, रिटावेज एंड स्ट्रेप्टोकाइनेज। तो इन सभी के लास्ट में एज वर्ड आता है। तो यहाँ पे हमने एक पिक्चर लगाई है जो कि है स्ट्रेप्टोकाइनेज injection की, और इसका यूज़ भी क्लोट बस्टर के रूप में किया जाता है। इसके बाद है यहाँ पर कैल्सी। देखिए कैल्सी वर्ड का use calcium and vitamin D के सप्लीमेंट में किया जाता है। इसका एग्जाम्पल है कैल्सीफेरोल, कैल्सिट्रियोल एंड एर्गो कैल्सीफेरोल। तो इन सभी में कैल्सी वर्ड का यूज़ किया गया है। यहाँ पे हमने एक पिक्चर लगाई है जो कि कैल्सी सी जेड है। ये कैप्सूल आते हैं कैल्शियम के, जिसमें कि कैल्सीट्रियोल का यूज़ किया जाता है। इसके बाद है यहाँ पर लाम। देखिए लाम का यूज़ बेंजोडायापाइंस में किया जाता है। ये सभी एंजियोलाइटिक्स होती है, यानी कि इनका यूज़ एंजाइटी के केस में किया जाता है। इसका एग्जाम्पल है एल्प्राजोलाम एंड मिडाजोलाम। तो इन सभी के लास्ट में लाम वर्ड आता है, जिससे आप इसे पहचान सकते हैं। यहाँ पे हमने एक पिक्चर लगाई है जो कि है एल्प्राजोलाम की, और इसका ब्रांड नेम यहाँ पे दिया है जैपीमैक्स। इसके बाद है यहाँ पर पाम। देखिए पाम भी बेंजोडाइजापाइन होती है, यानी कि पाम एंड लाम दोनों ही एंजियोलाइटिक होती है, यानी कि इन दोनों का यूज़ एंजाइटी के केस में किया जाता है। इसका एग्जाम्पल है डायजापाम एंड लोरेजेपाम। यहाँ पे हमने एक पिक्चर लगाई है जो कि वैलियम डायजापाम की है, और इसका यूज़ भी एंजाइटी के केस में किया जाता है। इसके बाद है यहाँ पर सेट्रोन। तो ये क्या होती है? ये होती हैं five H T three antagonist, और इनका यूज़ नोजिया एंड वोमिटिंग के केस में किया जाता है। इसके एग्जाम्पल है ओंडासेट्रोन, ग्रेनिसेट्रोन एंड डोलोसेट्रोन। तो यहाँ सभी में सेट्रोन वर्ड का यूज़ किया गया है। यहाँ पे हमने इसकी पिक्चर भी लगाई है जो कि है ओंडासेट्रोन की। इसका ब्रांड नेम यहाँ पे दिया है एम ए सेट नाम से, और दूसरी है यहाँ पर इंटेग्रोन, जिसमें कि ग्रेनीसेट्रोन सॉल्ट का यूज़ किया गया है। और देखिए जितनी भी एंटी हाइपरटेंसिव medicine होती है, यानी कि ऐसी medicine जिनका यूज़ ब्लड प्रेशर बढ़ जाने पर किया जाता है, उन सभी के लास्ट में या तो आपको प्रिल देखने को मिलेगा या फिर ओलोल, डिपाइन या फिर ओसिन। तो ये चार सफिक्स है जो कि एंटी हाइपरटेंसिव medicine में यूज़ किए जाते हैं। तो इस तरह से आप medicine को पहचान पाएंगे कि कौन सी medicine किस बीमारी के लिए यूज़ की जाती है। तो आज की वीडियो में इतना ही था। यदि आपको कोई डाउट रहता है तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you very much.